नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को कामदा एकादशी कहते हैं।
हिंदू संवत्सर की ये पहली एकादशी है और एकादशी का व्रत भगवान नारायण के निमित्त रखा जाता है। मान्यता है कि कामदा एकादशी का व्रत रखने से कष्टकारी जीवन से छुटकारा मिलता है, समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। अगर विधि विधान से व्रत रखा जाए तो तन और मन दोनों शुद्ध हो जाता है, जिंदगी भौतिक सुख से परिपूर्ण रहता है। इस बार कामदा एकादशी कब है? देखिए, इस साल कामदा एकादशी का व्रत एक और दो अप्रैल दोनों ही दिन रखा जाएगा। अगर हम पंचांग की माने तो एक अप्रैल को सुबह एक बजकर अंठावन मिनट पर एकादशी तिथि शुरू होगी और अगले दिन दो अप्रैल 2023 को सुबह चार बजकर उन्नीस मिनट पर समाप्त होगी। शास्त्रों के अनुसार जब एकादशी व्रत लगातार दो दिन के लिए हो तो सामर्थ्य संप्रदाय और गृहस्थ जीवन दोनों के लिए यह व्रत पहले दिन रखना चाहिए। लेकिन जो साधु संत हैं, वैष्णव संप्रदाय के लोग हैं, वो इस एकादशी व्रत को अगर इस बार रखना चाहते हैं तो एक अप्रैल को ही रखना शुभ होगा। वैसे तो वैष्णव संप्रदाय वाले दो अप्रैल को व्रत करेंगे। तो इस दिन व्रत अगर आप रखते हैं तो दो अप्रैल को दोपहर एक बजकर चालीस मिनट से शाम चार बजकर दस मिनट के बीच आप पारण कर सकते हैं। और अगर आप दो अप्रैल को व्रत रखते हैं तो तीन अप्रैल की सुबह छः बजकर नौ मिनट से सुबह छः बजकर चौबीस मिनट के बीच आप पारण करेंगे। इस व्रत को आप दो तरह के से रख सकते हैं, जैसे कि फलाहार, निर्जल, दोनों ही तरीके से आप रख सकते हैं। सूर्योदय से अगले दिन व्रत पारण तक मान्यता है इस एकादशी व्रत को रखना चाहिए। भगवान श्री हरि की विशेष पूजा कीजिएगा, दोपहर में मत सोइएगा और रात्रि जागरण जरूर कीजिएगा।
वैसे तो अगर हम हिंदू संवत्सर की माने तो पहली एकादशी है और मान्यता है कि इस शुभ तिथि पर व्रत रखकर भगवान नारायण की पूजा अर्चना की जाए तो सारी मनोकामनाएं पूर्ण होती है और आपके पितृ अगर प्रेत योनि में हैं तो उनसे उनको मुक्ति मिल जाती है। क्योंकि पुराणों में कहा गया है जितना पुण्य कन्यादान से, स्वर्ण दान से, हजारों वर्षों की तपस्या से मिलता है, उससे अधिक पुण्य फल कामदा एकादशी का व्रत करने से मिल जाता है। पुराणों में कहा गया है कि कामदा एकादशी का व्रत करने से सभी पापों से मुक्ति मिलती है और मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस एकादशी को सर्व कार्य सिद्ध और मनोकामना पूरी करने के लिए सबसे ज़्यादा उत्तम माना गया है। इस दिन भगवान नारायण की विधिवत पूजा करें तो घर से कलह क्लेश दूर हो जाता है, साथ ही जीवन में सुख शांति संपन्नता आती है और इस व्रत के प्रभाव से सभी बुरी आदतों से भी छुटकारा मिलता है। इस दिन शिवलिंग पर भी एक लोटा जल जरूर अर्पित कीजिएगा और जल में आपको काला तिल या आप कुसा घास भी डालकर अर्पित कर सकते हैं।
कैसे करेंगे पूजा? देखिए, ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान वगैरह कर लें, समस्त कार्यों से निवृत्त होकर आप भगवान विष्णु का स्मरण करते हुए व्रत का संकल्प लें और भगवान श्री हरि की विधि विधान से पूजा करें। भगवान को पीले पुष्प अर्पित करें, फिर चंदन का तिलक लगाएँ और आप मिठाई या फल का भोग लगाएँ। कुछ नहीं है तो गुड़ का भोग लगाएँ, तुलसी के पत्ते डालकर। इसके बाद जल का ग्लास रखें या जल अर्पित करें। फिर एक घी का दिया जलाएँ और अंत में आरती करें। दिन भर व्रत रखें और दूसरे दिन पारण करके अन्न ग्रहण करें। तो एकादशी दिन आप अपनी योग्यता के अनुसार दान धर्म भी कर सकते हैं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जप पूरे दिन करें तो सर्वोत्तम होगा। इस एकादशी का व्रत कथा सुनने से भी बहुत ही ज़्यादा जीवन के जो कष्ट हैं उनसे मुक्ति मिलती है। तो प्राचीन काल में राजा दिलीप ने इस एकादशी के व्रत का महात्म्य अपने गुरु वशिष्ठ से सुना था और गुरु ने उन्हें बताया कि एक बार भोगीपुर नामक नगर में राजा पुंडरीक राज करते थे। उस राज्य में कई अप्सराएं, किन्नर, गंधर्व रहते थे और उसी राज्य में ललिता और ललित नाम के पति पत्नी रहते थे। दोनों के बीच बहुत प्रेम था। एक दिन ललित राज दरबार में गान कर रहे थे, तभी उनको अपनी पत्नी ललिता की याद आ गई, जिससे सुर लय ताल सब बिगड़ गया। अब उनकी यह गलती राजा ने पकड़ ली और ललित ने राजा को पूरी बात बता दी, जिससे राजा क्रोधित हो गए और ललित को राक्षस बनने का श्राप दे दिया। अब श्राप की वजह से वह मनुष्य से राक्षस बन गया। इससे ललिता को काफ़ी दुख पहुँचा और वह ऋषि श्रृंगी के पास पहुँची। तब ऋषि ने कामदा एकादशी व्रत करने की सलाह दी। तो ललिता ने चैत्र एकादशी का व्रत रखकर भगवान नारायण से प्रार्थना की कि मेरे इस व्रत का फल मेरे पति को प्राप्त हो जाए और भगवान नारायण ने पत्नी के व्रत का फल उसके राक्षस बन चुके पति ललित को दे दिया, जिससे वह राक्षस एक बार फिर से मनुष्य बन गया। और यह व्रत के बारे में कहा जाता है कि इस व्रत को रखने से उपासक ब्रह्म हत्या जैसे पापों से, पिशाच योनि से भी मुक्त हो जाता है। आप चाहते हैं कि पूरा साल खुशियों के साथ ही आए और पूरा साल अच्छा बीते, तो सबसे पहली तो एक बात याद रखिएगा, एक लोटा में अगर आप, आपके घर में केसर है तो उसमें डाल दें, नहीं है तो कोई बात नहीं। आप एक लोटा जल ले जाकर शिवलिंग के ऊपर बेलपत्र डालकर अर्पित कर दें। आपके पास बेलपत्र भी नहीं है तो आप गंगा जल ही जाकर अर्पित कर दें, क्योंकि शिवलिंग पर अगर आप शिव जी को प्रसन्न करने के लिए केसर मिलाकर या फिर हल्दी मत डालिएगा, चंदन डालकर या बेलपत्र डालकर या पीपल का पत्ता डालकर अर्पित कर देते हैं जल, तो जीवन की स्वास्थ्य की मुश्किलें दूर होती है, धन की मुश्किलें दूर होती है। और इस बीच अनवरत जप कीजिएगा ओम नमः शिवाय या नमः शिवाय का। पीपल का पत्ता डालकर अर्पित करने से शिवलिंग पर स्वास्थ्य की मुश्किलें दूर हो जाती है, तो पूरा साल आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा।
लेकिन अगर धन की मुश्किलें ज़्यादा परेशान करें तब एक सिंपल सा प्रयोग कीजिएगा। धन की मुश्किल, क्योंकि व्यक्ति को धन की मुश्किल अगर परेशान करे तो वो कहीं ना कहीं भीतर से टूट जाता है। तो आर्थिक तंगी से मुक्ति अगर चाहते हैं तब एक लोटा जल में कच्चा दूध डालें, थोड़ी सी मीठी वस्तु यानी शक्कर वगैरह डाल दें और अगर आपके लिए संभव हो तब दही, घी, शहद भी ले लीजिएगा, यानी कि यह पंचामृत शिवलिंग पर अर्पित करें और फिर जल अर्पित करें। ओम रुद्राय नमः का जप करते हुए पूरा साल धन आएगा, धन की कमी आपको महसूस नहीं होगी और भगवान की कृपा से जीवन में खुशियां भी बढ़ेगा। लेकिन अगर पितृदोष परेशान करे, पितृदोष के कारण ना तो तरक्की होती है, ना उन्नति होती है, ना संतान का सुख मिलता है। व्यक्ति जहाँ से चलता है वहीं रह जाता है, कितना भी मेहनत कर ले, हर कदम पर ठोकरें मिलती है। तब पितृदोष से बचने के लिए एक लोटा जल ले लें, एक चुटकी काला तिल या फिर आप कुसा घास डालकर शिवलिंग पर अर्पित कर दें तो पितृदोषों से मुक्ति मिलती है। इस एकादशी का व्रत रखने से समस्त पापों से मुक्ति मिलती है, यहाँ तक कि ब्रह्म हत्या जैसे महापाप से भी मुक्ति मिल जाती है। अगर हम धार्मिक ग्रंथों की माने तो भगवान श्री कृष्ण ने द्वारका युग में स्वयं इसका महात्म, आप अगर इस दिन व्रत रखें, आप इस दिन अगर कथा का श्रवण करें तो एक हजार गोदान के बराबर पुण्य फल की प्राप्ति मिलती है। तो इस एकादशी की महिमा बहुत है। इस दिन गाय को अपने हाथों से गुड़ और काला तिल खिलाएं, सारे पाप समाप्त हो जाएंगे और आपके जीवन से परेशानियां भी समाप्त हो जाएगी। एकादशी तिथि के दिन कुछ ऐसे कार्य हैं जो वर्जित हैं। घर में झाड़ू नहीं लगाना चाहिए, इस दिन बाल नहीं कटवाना चाहिए और ना ही ज़रूरत से ज़्यादा बोलना चाहिए, क्योंकि ज़रूरत से ज़्यादा बोलने से मुख से अशुद्ध भाषा निकलता है। व्रत जरूर रखें और तुलसी की पूजा जरूर करें, चूरमे का प्रसाद वितरण करें, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का ज़्यादा से ज़्यादा जप करें। अगर चंद्रमा गड़बड़ हो तो इस दिन आप दूध का दान कर सकते हैं। भगवान श्री हरि की अकेले पूजा ना करें, बल्कि उनके साथ माँ लक्ष्मी की भी पूजा करें, तभी पूरा आपको फल मिलेगा। विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कर सकते हैं। अगर आप व्रत रखते हैं तो फलाहार करें। आप चाहें तो विष्णु लक्ष्मी मंत्र का भी जप कर सकते हैं। ओम नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णु प्रचोदयात्। आप काम, क्रोध, मद, लोभ, अहंकार से दूर रहिए और व्रत का कथा जरूर पढ़ें और सुने। माँ लक्ष्मी गणेश जी की भी पूजा करें और द्वादशी को चावल बनाकर जरूर खाएं। तांबे के बर्तन का आप दान कर सकते हैं और पीले वस्त्र इस दिन जरूर धारण कीजिएगा। रात्रि जागरण कर सके तो अति उत्तम। रात में एक दीपक अपने घर के पूजा स्थान पर जरूर जलाएं।
और जो तुलसी का पौधा है वहाँ पर भी शाम में जलाना है आपको दीपक, लेकिन तुलसी का पत्ता तोड़िएगा मत। संभव हो तो इस दिन गेहूं का दान करें और पीपल के वृक्ष के नीचे एक लोटा जल में काला तिल डालकर आप अर्पित करें। लेकिन जब आप शिवजी की पूजा करेंगे तो जल में कुसा घास डालकर ही अर्पित करिए तो बहुत अच्छा है। आपके पितृ प्रसन्न होंगे, उन्हें तृप्ति मिलेगी, पितृ दोष समाप्त हो जाएगा। तो हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद।